हेलो गाईज, वेलकम टो आर यूटूब चैनल, होप यू आल आर डूइंग ग्रेट, आज मैं आपको मुंबई महारेश्टर से 30 किलोमेटर दूर एक हिस्टॉरिक फोर्ट के बारे में बताने वाली हो, तो आईए जानते हैं इस फोर्ट के बारे में, इस फोर्ट का नाम है गोडबंदर फोर्ट, ये फोर्ट लोकेटेड है गोडबंदर गाउ थाने महारेश्टर इंडिया में, ये फोर्ट उल्हास नदी के साउथ में पहाड़ पर स्तेत है, गोडबंदर को गोडबंदर इसलिए कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पोचुगीज अर्बों के साथ घो 1730 में पोचुगी स्थाने शहर में आये और 20 साल के बाद यानि की 1550 में फोर्ट को बनाने का काम शुरू किया, तकरीबन 180 साल की कड़ी महनत के बाद ये पूरा फोर्ट बन कर तयार हुआ, 1730 में बना ये फोर्ट, पोचुगीज ने नाम रखा काकाबे देताना, देखने में बहुत ही खुबसूरत था, चर्च की दिवारों पर दो बहुत ही खुबसूरत इंजल भी एंग्रेफ की गई थी, जो आज भी इस चर्च की शोभा बढ़ाती है, पोर्चुगीज ने काफी साल यहाँ पर हुकुमत की, बहुत से किताबों और मैप्स में बताय जाता है कि यह फोर्ट को कबजा करने के लिए बहुत से राजाओं ने कोशिश की थी, लेकिन वो सब नाकाम रहे, क्योंकि पोर्चुगीज की फोज उस समय काफी ताकतवर थी, फिर 1672 में चत्रपती शिवाजी महाराज उनकी सेना के साथ उस फोर्ट पर अटैक किया, ले इन 1737, चिमना जी अपपा, जो बाला जी विश्वनात के बेटे और बाजी रव पेश्वा के छोटे भाई, उन्होंने पोर्चुगीज को हराकर उनसे जीत हासिल कर ली, ये खीले को मराथा ने अपने ताबे में ले लिया, 1818 में अंग्रेजों ने खीले पर कबजा कर लि जीला प्रशासन का हेड़कॉर्टर बना दिया, घोडबंदर कीला थाने महाराष्टर में एक विशाल टूरिस अट्रैक्शन रहा, फोर्ट की बिगरती हालत को देखके, गवर्मेंट ओफ इंडिया ने इसका रिनोवेशन स्टार्ट किया, गवर्मेंट ओफ इंडिया ने आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया, ये एक इंडियन गवर्मेंट ओथराइजड आर्केलोजिकल रिसर्च सेंटर है, जो रिस्पॉंसिबिलिटी लेती है कल्चरल हिस्टॉरिकल मॉनिमेंट्स को प्रिजर्व और कंजर्व करने के लिए, एसाइ को एलेक्जेंडर करिं आपको ये कहानी काफि पसंद आई होगी, अगर आपको ये वीडियो अच्छी और इन्फोर्मेटिव लगी हो तो, प्लीज डू लाइक, शेर, और सब्सक्राइब तो आर यूटुब चैनल, नॉलेज का खजाना ग्लावाँ शेर, टो आर ये पादर लाइक, शेर, खटा रणा ये कर क्था लाइक, शेर, अटार इन्फोर्मेटिव लाइक, वीडियो लेडियो अघकर ख़यो कि एलेक्जेंडर कर दो बस्यों एलेकर, प्ल insबादर के बस्जेंडर कर दोद्सकी लाइक, दोगर पज़ हो